तो हाय गाइस, आज के इस वीडियो पे बात करेंगे बाइनेंस के P2P के बारे में। अब P2P में जैसा कि कई टाइम मैंने वीडियो बना चुका हूं और अब मैंने आपको बताया कि इसमें काफ़ी सारे रिस्क होते हैं। तो आज मैं एक ऐसे ही अपने जो सब्सक्राइबर है इसके बारे में आपको बताने वाला हूं जिसके टोटल 22 लाख रुपए यहां पर फ्रीज हुए हैं। तो यहां पर हम बात करेंगे कि 22 इसके जो अकाउंट फ्रीज हुए हैं तो फ्रीज होने का क्या यहाँ पर रीजन हो, रीजन होता है, किस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं और आप जब बाइनेंस का P2P में आओ तो क्या चीज़ों को आपको ध्यान में रखना चाहिए कि आपका अकाउंट फ्रीज ना हो। तो यहाँ पर इस सब्सक्राइबर को आप देख सकते हो जिसके यहाँ पर कमेंट भी किया है और बात भी हुई है कि टोटल 22 लाख रुपए इसका अकाउंट यहाँ पर फ्रीज हुए हैं और यहाँ पे इसके सारे ट्रांजैक्शन का प्रूफ है, लेकिन बैंक यहाँ पर इसकी कोई भी बात को यहाँ पर नहीं मान रहा है। जैसे कि कई टाइम से यहाँ पर चलता आ रहा है कि बैंक आपका कोई ज़्यादा हेल्प यहाँ पर नहीं करता है। तो टोटल प्रोसेस के बारे में समझेंगे कि 22 लाख जो फ्रीज हुए हैं तो इसमें उसको क्या करना चाहिए और आप बाइनेंस के P2P trading कर रहे हो तो आपको इसमें क्या सॉल्यूशन होना चाहिए, किस तरह से आपको P2P करना है। तो मेक श्योर कि वीडियो को आप पूरा देखना और डिस्क्रिप्शन पे आपको टेलीग्राम का लिंक होगा जहां पे मैं क्रिप्टो के कई सारे कॉल्स वगैरह शेयर करता हूं। तो मेक श्योर आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लिए हो जिससे उसका सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहेगा। अब हम बात करें P2P trading के बारे में, तो यहाँ पर पहले आप इस सब्सक्राइबर का जो इसके साथ हुआ है ये समझो। 22 लाख रुपए का इसका अकाउंट यहाँ पर फ्रीज हुआ है। इसके पास सभी ट्रांजैक्शन के प्रूफ है। इसने जो बाइनेंस के साथ जो इसने जिसके साथ भी इसने ट्रांजैक्शन किया होगा वो सारा कुछ यहाँ पर है और उसको यहाँ पर बैंक के तरफ से तेलंगाना का जो साइबर सेल है उसका यहाँ पर नंबर दे दिया गया है, लेकिन वो लोग कोई रिस्पॉन्स यहाँ पर नहीं ले रहे हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, तो यहाँ पर जो बैंक मैनेजर है उससे आपको एक अच्छे रिलेशन बनाने पड़ेंगे अच्छे से। या तो आप प्रेशर डालो अगर आपके पास जान पहचान है, या फिर एक अच्छा रिलेशन बनाओ और उससे पहले ये पूछो कि किस ट्रांजैक्शन के कारण उसका अकाउंट फ्रीज हुआ है। देखो ये सब चीज़ें आपका एक राइट बनता है, आप इन सब चीज़ों को समझो, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं होती है। ये सब चीज़ें समझना पड़ेगा और जो वहाँ का बैंक मैनेजर है उसको बोलना पड़ेगा आपको कि उसको सारा डिटेल्स यहाँ पर दिया जाए कि किस कि किस ट्रांजैक्शन के कारण अकाउंट फ्रीज हुआ है और उसका एड्रेस वगैरह क्या है, उसके फ़ोन नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर, ये सब आपका पूरा राइट है जानने को। तो कोशिश करो पहले बैंक में प्रेशर या फिर किसी तरह से अच्छे रिलेशन बनाकर ये सब मालूम करने का कि किस आ, किस ट्रांजैक्शन के कारण अकाउंट फ्रीज हुआ है और उसका कॉन्टैक्ट नंबर हो, उसका जो भी डिटेल्स हो वो आप पहले मालूम करो। उसके बाद पर्सनली आप उनसे कांटेक्ट करो कि क्या उसके साथ हुआ है, क्यों उसने यहाँ पर रिपोर्ट किया है और किस तरह। तो अगर आपको उसको ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा आपको कि किस ट्रांजेक्शन के कारण आपका अकाउंट फ्रीज हुआ है और क्यों रिपोर्ट उसने किया है, ये सब उसको मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा। तो इससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी आपको अपने केस को सॉल्व करने में। हो सकता है कि 22 लाख उसका अकाउंट में फ्रीज तो हुए हैं, लेकिन ये जो ट्रांजैक्शन होगा वो 22 लाख का ट्रांजैक्शन नहीं होगा, मे बी कि एक लाख पाँच पचास हज़ार यही ट्रांजैक्शन हो, लेकिन इसके कारण से पूरा अमाउंट ही यहाँ पर ब्लॉक हो जाता है। तो अगर डायरेक्ट आप उससे बात कर लोगे, आपको रिपोर्ट अगर आप मालूम कर लोगे किस ट्रांजैक्शन के कारण हुआ है, उसका कॉन्टैक्ट नंबर आपके पास रहेगा, तो पर्सनली बात करके भी आप इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कोर्स कर सकते हो। हो सकता है दस बीस हज़ार का आपका कुछ प्रॉब्लम होगा, दस बीस का बीस हज़ार का कोई ट्रांजेक्शन होगा, तो उसको रफा देकर उसको रफा दफा इस ये जो टोटल प्रॉब्लम चल रही है उसको आप यहाँ पर रफा दफा कर सकते हो, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे खर्च हो जाते हैं। आप तेलंगाना में जाओगे, वहाँ पे दो तीन बार आपको जाना पड़ जाएगा, तो काफ़ी सारे प्रॉब्लम आते हैं, तो उसमें काफ़ी सारे खर्च होंगे, हैरेसमेंट होगा। तो इससे बेटर ये होगा कि आप अपने बैंक मैनेजर से अच्छे से बात करो, उससे एक अच्छा रिलेशन बनाओ या प्रेशर डालो जो आप कर सकते हो, लेकिन क्या ट्रांजेक्शन हुआ है उसके कॉन्टैक्ट नंबर ये सब मालूम करने की कोशिश करो। देखो अब यहाँ पर क्या करना है कि आपको पी टू पी ट्रेडिंग कैसे करना है ये समझ लो। तो पी टू पी में जब आप सेल करते हो यूएसडीटी, आप जब बाय करते हो तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब आप सेल करते हो तो आप क्या है कि आप किसी से पेमेंट लेते हो, तो उस दौरान आपकी कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। जैसे कि जब आप किसी के साथ डील करते हो तो बेटर होगा कि आप उसका आधार कार्ड वगैरह जो होता है वो सब आप उससे ले लो, और वो अगर आपसे मांगे तो आप उसको भी शेयर कर सकते हो, बट ये चीज़ें ज़रूरी है। आप उसका आधार वगैरह ले लेना, उसके बाद उसके कॉन्टैक्ट नंबर ले लेना, उससे बात कर लेना, उसके बाद का हो सके तो रिकॉर्डिंग भी आप रख लेना कि ये सब आप यहाँ पर ट्रांजेक्शन कर रहे हो।
हो रहा है ये ये कोई मतलब थोड़ी रहता है, ये काम करने का सटीक बिजनेस नहीं हुआ, ये रॉन्ग बिजनेस है।
तो कहने का मतलब है कि जिसके साथ आप डील कर रहे हो उसकी पूरी डिटेल्स आप यहाँ पर रख लेना, उसका आधार कार्ड हो वो आप यहाँ पर ले लेना, और जो ट्रांजैक्शन कर रहे हो उसका हो सके तो एक रिकॉर्ड आप अपने उसको आप एक कॉपी में नोट करो, उसको सभी चीज़ें यहाँ पर लिखो, और रिकॉर्डिंग भी हो सके तो रिकॉर्डिंग भी एक यहाँ पर ले लो, आधार कार्ड वगैरह। तो ये सब आप अपना सारा जो भी आपका इंतजाम होता है ये सब करके रखना, क्योंकि मैक्सिमम लोग इसलिए फंसते हैं क्योंकि उसको मालूम नहीं होता कि पी टू पी कैसे करना है, वो किसी के साथ भी डील कर बैठते हैं, जबकि इसमें बहुत सारे लोग स्कैमर होते हैं जो आपके साथ स्कैम कर जाते हैं, आपके अकाउंट में एक स्कैम मनी वो दे जाते हैं। अब यहाँ पर ही आप देख सकते हो बिरानवे रुपये है, नब्बे रुपये, एटी नाइन। थोड़ा सा आप ये भी ध्यान रखना, अगर कोई आपको बहुत ज़्यादा प्राइस में दे रहा है यूएसडीटी आपको सेल करने दे रहा है, मतलब बिरानवे रुपये में आपको सेलिंग का यहाँ पर लगा हुआ है, पंचानवे रुपये का लगा हुआ है, तो उन सबको थोड़ा सा अवॉइड करना, क्योंकि आपका लालच ही आपको फंसा सकता है। तो मे बी आपका पचास पैसा एक रुपया कम मिले, लेकिन अच्छे लोगों को शेयर करना जिसका रिकॉर्ड यहाँ पर अच्छा हो, जो मर्चेंट हो, कई बार डील कर चुका है, उसके साथ ट्राई करो कि उसके साथ ही आप यहाँ पर डील करो।
बाकी डील करते समय इन सब चीज़ों को आप थोड़ा सा ध्यान रखना, उसका आधार कार्ड जो भी चीज़ें होते हैं वो आप ले लेना, कॉन्टैक्ट नंबर है उसका रिकॉर्ड, ये सब आप यहाँ पर रखना, फ्यूचर में काम आ सकते हैं। हो सकता है कभी इस तरह के इशू आपको आते हैं तो ये सब आपका प्रूफ के रूप में यहाँ पर वर्क करेगी और आप इंस्टेंट आप इस केस को हट सकते हो। तो ये कुछ डिटेल्स थे P2P के बारे में, बाकी और ज़्यादा कुछ तो नहीं है, लेकिन हाँ आप थोड़ा सा सतर्क रहना जब भी आप P2P trading कर रहे हो, क्योंकि हो सकता है कि आपने आज जो ट्रांजैक्शन किया है उसका दो महीने, छः महीने, आठ महीने बाद आपको रिपोर्ट मिले कि आपका अकाउंट यहाँ पे फ्रीज हुआ है क्योंकि इस अकाउंट में रिपोर्ट किया गया है। तो ये चीज़ें आप थोड़ा सा ध्यान रखना, P2P trading जो है वो संभल के करना, और हो सके तो आप केस डील कर सकते हो या फिर किसी को पहचानते हो तो आप डायरेक्ट उसके साथ डील कर सकते हो। अवॉइड करो बाइनेंस के P2P को, या फिर अगर करते हो तो पूरे सावधानी के साथ यहाँ पे करना। तो I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तो चलो गुड बाय, जय हिंद।